हेलो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज का असेसमेंट मूल्यांकन कार्यपत्र टू विषय हिंदी, कक्षा टेंथ, दसवीं क्लास का ये मूल्यांकन कार्यपत्रक है। यहाँ पे विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ कक्षा अध्यापक का नाम, और ये सेवेंथ अगस्त सेवेंथ अगस्त का कार्यपत्रक है। इस कार्यपत्रक के दो भाग, खंड आ और खंड बा हैं, ठीक है। दो भाग हैं, एक आ है और एक बा है। खंड आ में पाँच बहु विकल्पात्मक प्रश्न एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं तथा सभी प्रश्न एक अंक के हैं, ठीक है। खंड आ में आपको पाँच प्रश्न मिलेंगे जो मल्टीपल क्वेश्चन चॉइस क्वेश्चन है, बहुविकल्पात्मक, ठीक है, और सारे एक एक अंक के हैं। खंड बा पे, खंड बा में पाँच लघु उत्तरीय प्रश्न हैं दो अंक के, और एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पाँच अंक का है। खंड बा में देखेंगे तो हमें पाँच शॉर्ट आंसर देने होंगे जिनके अंक होंगे दो, और एक डिस्क्रिप्टिव आंसर होगा, लॉन्ग आंसर, जिसके अंक होंगे पाँच। ओके, ठीक है, सो आगे चलते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो गद्यांश पढ़ लेते हैं जल्दी से। भारत में गरीबी बहुत आम है क्योंकि ज़्यादातर लोग अपने जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को भी पूरा नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर जनसंख्या का एक विशाल भाग निरक्षर, भूखे और बिना घर के जीने को मजबूर है। भारतीय अर्थव्यवस्था के कमज़ोर होने का यही मुख्य कारण है। ओके, निर्धनता के कारण लगभग भारत में आधी आबादी दर्द भरा जीवन जी रही है। गरीबी एक स्थिति उत्पन्न करती है जिसमें लोग पर्याप्त आय प्राप्त करने में असफल हो जाते हैं, इसलिए वो ज़रूरी चीज़ों को नहीं खरीद पाते हैं। एक निर्धन व्यक्ति अपने जीवन में मूल वस्तुओं के अधिकार के बिना जीता है, जैसे दो वक्त का भोजन, स्वच्छ जल, घर, कपड़े, उचित शिक्षा आदि। ये लोग जीने के न्यूनतम स्तर को भी बनाए रखने में विफल हो जाते हैं, जैसे अस्तित्व के लिए जरूरी उपभोग और पोषण आदि। भारत में निर्धनता के कई कारण हैं, हालाँकि राष्ट्रीय आय का गलत वितरण भी एक कारण है। निर्धनता का मुख्य कारण अशिक्षा, भ्रष्टाचार, बढ़ती जनसंख्या, कमज़ोर कृषि, अमीरी और गरीबी के बीच बढ़ती खाई आदि। ओके, तो ये गद्यांश पढ़ ही लिया हमने। अब सीधा जल्दी से क्वेश्चन पे आ जाते हैं। खंड आ, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर हेतु सही विकल्प चुनिए। प्रश्न वन है, भारत में गरीबी बहुत आम है, इसका मुख्य कारण है। ऑप्शन आपको मिलेंगे निर्धनता, बेरोजगारी, अनियंत्रित जनसंख्या और अशिक्षा। ठीक है, गरीब की सबसे बड़ा मुख्य कारण अनियंत्रित जनसंख्या है, क्योंकि जनसंख्या बहुत बढ़ रही है और बढ़ती ही जा रही है, कंट्रोल नहीं हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न टू पे आते हैं। भारत में कितनी आबादी दर्द भरा जीवन जी रही है? ठीक है, तो यहाँ इस गद्यांश में लिखा ही था लगभग आधी आबादी। ठीक है, तो पहला विकल्प आधी, यह सही है। ठीक है, प्रश्न थ्री पर आते हैं। ज़्यादातर शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है। ठीक है, तो ज़्यादा ज़्यादातर मूल शब्द क्या हुआ, इसको हम ज़्यादातर को दो भागों में तोड़ लेते हैं, संधि विच्छेद जिनको हम बोलते हैं, कर लेते हैं, ज्या प्लस दातर, या फिर ज़्यादा, ज़्यादा मूल शब्द हो गया और प्लस तर, तो आंसर होगा सेकंड ऑप्शन वाला खा। ठीक है, ज़्यादात ये कोई मूल शब्द नहीं होता, ज्या भी कोई मूल शब्द नहीं होता, ज़्यादा मूल शब्द होता है। ठीक है, तो ये आंसर। प्रश्न फोर पे आते हैं। निर्धन शब्द में मूल शब्द और उपसर्ग है। ठीक है, निर्धन में इसको भी हम तोड़ लेते हैं, निरध प्लस ना, ये कोई मूल शब्द नहीं बन रहा। नित धन, नित प्लस धन, ये भी कोई मूल शब्द नहीं बन रहा इसमें। निर, निर मूल शब्द होता है, ठीक है, और प्लस धन, धन भी उपसर्ग होता है, तो ये ऑप्शन रहेगा गा आपका। प्रश्न नंबर पाँच पे आते हैं जल्दी से। न्यूनतम शब्द का विलोम है, कम, यहाँ पे फिर अधिकतम हो गया, न्यूनतम अधिकतम। ठीक है, तो पहला ऑप्शन का, ये इसका आंसर होना चाहिए। अब खंड बा पे आते हैं। खंड बा में प्रश्न छः, ज़्यादातर लोग अपने जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को क्यों नहीं पूरा कर पाते हैं? यहाँ पे अंक भी लिखे हैं, दो दो अंकों के हैं प्रश्न छः, सात, आठ, नौ, दस। ठीक है, और एक ग्यारहवां प्रश्न है जो पाँच अंकों का है। हम जल्दी से छठे प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे पहले से ही लिखा हुआ है, आप देख लीजिएगा।
प्रश्न सिक्स का। तो उत्तर, भारत में ज़्यादातर लोग अपने जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को क्यों पूरा नहीं कर पाते? क्योंकि भारत में गरीबी बहुत आम है तथा आमदनी कम होने के कारण ज़्यादातर लोग अपने जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाते, यानी कि आमदनी कम होती है उनकी। प्रश्न सात, भारतीय अर्थव्यवस्था के कमज़ोर होने का मुख्य कारण क्या है? निरक्षरता तथा निर्धनता भारतीय अर्थव्यवस्था के कमज़ोर होने का मुख्य कारण है। ठीक है। प्रश्न आठ, लोग ज़रूरी चीज़ों को क्यों नहीं खरीद पाते हैं? आमदनी कम होने के कारण लोग ज़रूरी चीज़ों को नहीं खरीद पाते हैं। ओके। प्रश्न नंबर नाइन, नौ पे आते हैं। मूल आवश्यकताओं के बिना जीने से आप क्या समझते हैं? मूल आवश्यकताओं के बिना जीने का अर्थ है बिन दो वक्त का भोजन, स्वच्छ जल, घर, कपड़े, उचित शिक्षा आदि के बिना जीवन जीवन व्यापन करना। ठीक है, ये सारा गद्यांश में हमने जो ऊपर पढ़ा था वहीं से निकाले गए हैं, वहीं पे सारे आंसर है, मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। प्रश्न दस पे आ जाते हैं। निर्धनता का मुख्य कारण आप क्या मानते हैं? निर्धनता का मुख्य कारण बेरोजगारी और बढ़ती हुई आबादी तथा अशिक्षा है। ठीक है, नेक्स्ट जल्दी से देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारह। गतिविधि निर्धनता का मुख्य कारण आप क्या मानते हैं? ठीक है, निर्धनता का मुख्य कारण आप क्या मानते हैं? इसे कैसे दूर किया जा सकता है? क्या आपके पास इस समस्या का कोई समाधान है? अपने माता-पिता, मित्रों से चर्चा कर अपना सुझाव लिखिए। ठीक है, तो आप घर में अपने मम्मी पापा से भी चर्चा कर सकते हैं इस बारे में, अपने फ्रेंड से भी चर्चा करते हैं, कर सकते हैं इसके बारे में। और इसका आंसर, उत्तर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि निर्धनता का मुख्य कारण बेरोजगारी, बढ़ती हुई आबादी तथा अशिक्षा है। निर्धनता को दूर करने के उपाय, उपाय क्या हैं कि पहले तो हम जनसंख्या नियंत्रण, जनसंख्या को नियंत्रित करें, गुणवत्ता युक्त शिक्षा, एजुकेशन को बढ़ावा दें, शिक्षा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, लोगों को शिक्षित करें। ठीक है, नंबर तीन, लघु उद्योगों का विकास, जो हमारे छोटे स्मॉल इंडस्ट्री हैं उनका विकास होना चाहिए। रोजगार के अवसरों में बढ़ोतरी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार अपने देश में होने चाहिए। पांचवा, भ्रष्टाचार पर लगाम, जितना भी भ्रष्टाचार होता है वो बंद होना चाहिए। और बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं आदि। ठीक है, तो आप अपने फ्रेंड से या मम्मी पापा से डिस्कशन करके भी यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैंने ये कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं जो प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर है। ठीक है, सो ये आपका असेसमेंट यहीं पे समाप्त होता है। सो प्लीज़ स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Okay, thank you, have a nice day.